साथियों, आज अपन यहाँ बिल्कुल प्रूफ के साथ डिस्कस करना चाहेंगे क्या पटवारी का जो परिणाम है वो एक बार पुनः जारी होगा या नहीं होगा, या फिर कुछ ही पारियों का इसमें संशोधन किया जाएगा, ठीक है ना। तो साथियों, उससे पहले मैं आपको कुछ यहाँ कमेंट्स बताना चाहूँगा। कुछ भाइयों ने ये कहा है कि पटवारी का इस परीक्षा को प्री माना जाए और मेंस का पेपर अलग करवाया जाए, ठीक है। तो यहाँ पर एक भाई केशुराम मीणा ने लिखा है, इस परीक्षा को प्रारंभिक परीक्षा मानकर 15 गुणा अभ्यर्थियों को पास करके मुख्य परीक्षा करवाई जाए। भाई का विचार बहुत ही सहमत हूँ मैं, और आप भी क्या इस विचार से सहमत हैं, कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर लिखें। अगला कमेंट्स है, भाई ने लिखा है नॉर्मलाइजेशन को हटा देना चाहिए, ठीक है। और अगला भाई ने कमेंट्स लिखा है कि हर पारी से एक औसत निकाला जाए, ठीक है। यानी ये आप सभी के अलग अलग कमेंट्स हैं। तो सबसे उचित हमें यही लग रहा है कि भाई इसमें क्या होना चाहिए, इस परीक्षा को प्री मान लिया जाए कि भाई पटवार में आपके दो पेपर करवाए जाएंगे, जिससे क्या है भाई 15 से 16 गुना कैंडिडेटों को पास कर दो, आप 20 को कर दो ना, ताकि जो इस समय असमंजस की स्थिति बनी हुई है, क्योंकि भाई पेपर का लेवल भी ऐसा ही था ना, सभी का लेवल अलग अलग था, तो जो असमंजस की स्थिति होना बिल्कुल स्वाभाविक था। तो इससे ये हो जाएगा, हमारे जो बेरोजगार भाई हैं वो भी खुश हो जाएंगे, और हमारे जो पढ़ने वाले युवा साथी हैं वो भी क्या है, प्री का होने से इसमें क्वालिफाई बहुत ही आसानी से कर जाएंगे, ठीक है। तो साथियों, इस समय बोर्ड के सामने बहुत ही बड़ी, मैं एक मानता हूं कि एक सिरदर्दी साबित हो चुकी है कि भाई वो किस पारी में कितने कैंडिडेटों को पास करें, तो करें तो किसको करें, क्योंकि भाई आप सभी को पता है फोर्थ पारी में बहुत ही ज़्यादा बच्चों के 230 220 नंबर के आसपास बन रहे हैं, तो उनको भाई कट ऑफ में शामिल नहीं करें तो समस्या, करें तो समस्या, करें भाई मान लो उनको शामिल कर लेंगे तो जो बाकी फर्स्ट सेकंड थर्ड शिफ्ट है उनके बच्चे कम उसमें शामिल हो पाएंगे। तो कहीं ना कहीं साथियों आने वाले समय में आपको बहुत ही इसमें रोमांचक जानकारी देखने को मिल सकती है, मेरा ये मानना है। क्योंकि दोस्तों मैंने इसकी जानकारी आपको पहले भी अवगत करवाया हुआ था कि दोस्तों आपके 10 से 15 तक नंबर हो सकते हैं, घट भी सकते हैं और आपके बढ़ भी सकते हैं ना, और वैसा ही हुआ। ये साथियों देखते हैं क्या होगा, आपकी राय क्या है, आप क्या चाहते हैं, तो आप भी इस कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय ज़रूर लिखें।